Hi everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम Preet tiwari है और आज मैं आप लोगों को बताऊंगी बहुत ज़्यादा dandruff हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए। पूरा वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। और बहुत ज़्यादा dandruff हो जाती है तो आपके हेयर फॉल भी शुरू हो जाते हैं, खुजली होने लग जाती है। कई बार तो इतनी ज़्यादा dandruff हो जाते हैं कि सिर में चकते चकते से पड़ जाते हैं। बहुत ज़्यादा dandruff का चकता ऐसे बड़ा बड़ा हो जाता है और उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इलाज भी करवा लेते हैं, फिर भी कोई असर नहीं होता। लेकिन मैं एक ऐसा आसान और घरेलू उपाय लेके आई हूँ जिससे आप एक ही बार में अपने dandruff से छुटकारा पा लोगे। पहले यूज से ही लगभग आपका 60 से 70% तक dandruff रिमूव हो जाएगा। एक दो यूज में आपके जड़ से dandruff रिमूव हो जाएंगे। मेरे बालों में भी dandruff हुए थे तो मैंने यही अप्लाई किया। मेरे बेटे के बालों में बहुत ज़्यादा हुआ था, मतलब जैसे लग रहा था कि किसी चीज़ का चोट लग गया हो, इतना ज़्यादा पपड़ी सा उस टाइप का हो गया था। मैंने सिर्फ 2 बार यूज किया और उसका dandruff जड़ से ख़त्म हो गया। अभी तक dandruff नहीं आया है। तो क्या करना है, आपको पूरा वीडियो एंड तक जरूर देख लेना है। इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि dandruff रिमूव के लिए क्या करें। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि जो भी लोग dandruff से परेशान हैं वो ये यूज कर पाएँ और उनका dandruff पहले इस्तेमाल से ही काफ़ी ज़्यादा तक ख़त्म हो जाए। मैंने बहुत सारे ऐसे केसेस देखे हैं जिसमें वो लोग बहुत ज़्यादा इलाज कराते हैं फिर भी उनकी जो dandruff का चकत्ता सा बना होता है वो रिमूव नहीं होता है। बट इसके इस इलाज से ये यूज किया हुआ चीज़ है और 100% वर्किंग है। मेरे घर में ट्राई किया हुआ है, मैंने ट्राई किया है, मेरे बेटे पे मैंने ट्राई किया है, मेरे घर में सब लोग ट्राई करते हैं। बहुत 100% इफेक्टिव है। मैं कोई भी चीज़ पहले खुद पे अप्लाई करती हूँ, उसके बाद ही आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। तो पूरा वीडियो देखिए, अच्छे से समझिए और ट्राई ज़रूर करना। बहुत ही इफेक्टिव है, 100% आपका रिमूव dandruff, कैसा भी dandruff हो जड़ से रिमूव हो जाएगा। गंदा से गंदा dandruff, हल्का dandruff, जैसे घाव जैसा dandruff, कई बार dandruff की वजह से इतना खुजली करते हैं ब्लड आ जाता है, वो सारी चीज़ें जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन पे प्रेस कर देना ताकि आपकी जो भी वीडियो आप मेरा देखना चाहो तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए बेल आइकन प्रेस करते ही। तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही इफेक्टिव है गाइस। और ट्राई करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको फ़ायदा हुआ कि नहीं हुआ। होगा, 100% होगा, मैं इसकी गारंटी लेती हूँ। आपकी dandruff जड़ से ख़त्म हो जाएगी इसके इस्तेमाल से। ओके, अगर एक बार में ख़त्म ना हुए तो ही आप उठ के कमेंट मत कर देना कि मैम ख़त्म ही नहीं हुआ, आपने बोला था कि ख़त्म हो जाएगा। कम से कम 2-3 बार ट्राई कर लेना और पक्का जड़ से ख़त्म हो जाएगा। जिसको हल्का फुल्का होगा उसका तो एक ही यूज में ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए ट्राई स्टार्ट करते हैं वीडियो बनाना, वीडियो बताते हैं आपको।
तो आप देख सकते हो गाइस कितना ज़्यादा dandruff है ये सिर में। इस टाइप की dandruff इससे भी ज़्यादा मेरे बेटे के बालों में हुए थे। तो मैंने लिया यहाँ पे प्याज। प्याज बहुत ही इफेक्टिव है गाइस हेयर ग्रोथ के लिए और dandruff के लिए, रामबाण का काम करता है। पहले मुझे इस पर विश्वास नहीं था, बट मैंने देखा इसका रिजल्ट। जैसे मेरे देवर को भी बहुत ज़्यादा dandruff हो गया था, मेरे हस्बैंड को था, तो ये लगाने से एक ही से दो यूज में इतना ज़्यादा इफेक्टिव है, हेयर फॉल भी रोक देता है और आपका dandruff जो है ना वो पूरा जड़ से ख़त्म हो जाएगा। तो आप ज़रूर ट्राई करना और उसको अब यूज कर लेना। तो देखिए मैंने एक प्याज लिया है मीडियम साइज़ का। आप अपने हेयर की ग्रोथ के हिसाब से ले सकते हो, जितना ज़्यादा आपको लगाना है आप कितना भी लगा सकते हो। और लगा के आपको कम से कम 1 घंटे के लिए छोड़ना है इसको। इसको सबसे पहले मैंने यहाँ पे इस तरीके से छील लिया है। उसके बाद से मैं कद्दूकस लूँगी और कद्दूकस से इसको कद्दूकस कर लूँगी। ये मैंने कद्दूकस ले लिया, इसको अच्छे से घिस लूँगी और घिसने के बाद से इसका पूरा जूस एक कटोरी में निकाल लूँगी। ठीक है, तो मैं कद्दूकस कर रही हूँ इसको यहाँ पे पूरा अच्छे से। जब तक आप पूरा प्याज घिस लीजिए, और जब पूरा आप घिस लोगे तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको प्याज को पूरा अच्छे से घिस लिया है। और ये देखिए अब इसका जूस मैं एक कटोरी में निकाल लूँगी। तो बहुत ज़्यादा जूस था तो पहले इसी तरीके से निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने निकाल लिया इसको, और जो बचा हुआ है उसको हाथों में लेके अच्छे से निचोड़ लेती हूँ पूरा जूस। तो अप्लाई कैसे करना है वो मैं दिखा देती हूँ आप लोग को। तो अच्छे से मैंने निचोड़ लिया इसका जूस। अब चलते हैं इसको अप्लाई करके दिखाती हूँ और कैसे क्या करना है, कैसे वॉश करना है, सब कुछ आपको पता चलेगा वीडियो में। वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे मैं आ चुकी, मैं अभी जस्ट सो के उठी हूँ, तो प्लीज़ don't mind, मेरे लुक पे मत जाइएगा क्योंकि सो के उठी हूँ अभी। और मैंने सोचा पहले यही लगा लेते हैं, उसके बाद अपना काम करते रहेंगे, तो 1 घंटा बीत जाएगा, उसके बाद फिर धो लेंगे। तो ये मैंने इसका जूस लिया, उसमें 2 विटामिन ई की कैप्सूल्स ऐड कर दी हैं। विटामिन ई की कैप्सूल को पंक्चर करके, मतलब हॉल करके उसमें उसका जो जेल पूरा निकाल लेना है। इसमें विटामिन ई की कैप्सूल आपके बालों की ग्रोथ बढ़ाने में, हाइट लंबाई बढ़ाने में, और जो बाल झड़ चुके हैं उसको, झड़े हुए बालों को, मतलब जो बाल झड़ रहे हैं उसको रोकने में भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है। और प्याज का रस आपके dandruff को रिमूव कर देगा। तो इस तरीके से पूरे जड़ों में अच्छे से अप्लाई करना है इन दोनों को। विटामिन ई की कैप्सूल बहुत ही अच्छी है। अगर आपका हेयर फॉल हो रहा है तो आप सरसों के तेल में इसको ऐड करके अप्लाई कीजिए, आपका हेयर फॉल ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको पूरा जड़ों में अप्लाई करना है, 1 से 2 मिनट तक मसाज करना है। तो पूरा लगा के मैं दिखाती हूँ, आप देख लीजिए।
पूरा मुंह पे भी आ जा रहा है ये। <laughs> तो जब तक आप अच्छे से लगा नहीं लोगे तब तक लगाते रहिए। और हाँ गाइज, आप लोग मुझे इंस्टा पे फॉलो कर लो गाइज। इंस्टा पे मैं बहुत अपनी अच्छी अच्छी पिक्स वगैरह अपलोड करते रहती हूँ। इंस्टा आईडी है Preet tiwari 24 से, तो उस पर जाके फॉलो कर लेना, आपको बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे भी देखने को मिलेंगी। तो इस तरीके से मैंने अप्लाई किया है पूरे बालों में और इसको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। आइज़ पे भी चला जा रहा है, बहुत जलता है और इसको मैं पहले साफ़ कर लेती हूँ। तो ध्यान से लगाइएगा, मैं तो खुद से लगा रही हूँ, आप किसी की हेल्प ले लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, वो अच्छे से अप्लाई कर देगा आपके बालों में। ये जो वाइट वाइट होता है ना, इस पर भी प्याज का जूस अगर लगाओगे, ये आइज़ के आसपास कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा हो जाता है, इस पर रेगुलर प्याज का जूस लगाओगे तो उससे ये भी ख़त्म हो जाता है। तो ये देख लीजिए, मैंने अच्छे से लगभग अप्लाई कर लिया है पूरे बालों में। अब इसको ऐसे ही छोड़ देंगे 1 घंटे के लिए, या जब तक सूख ना जाए तब तक के लिए। आप ज़्यादा भी छोड़ सकते हैं, आप चाहो तो रात में लगा के सुबह वॉश कीजिए तो ज़्यादा फ़ायदा करेगा। मैं 1 घंटे ही छोड़ दी हूँ। उसके बाद से 1 घंटे के बाद से इसको अच्छे से किसी भी माइल्ड शैम्पू से वॉश कर लेना है। शैम्पू करने के लिए ध्यान दीजिए, पूरा अच्छे से शैम्पू बालों को की जड़ों में शैम्पू यूज करके मसाज करना है, पूरी गंदगी निकल जानी चाहिए, उससे ही आपको फ़ायदा होगा। तो इस तरीके से पूरा अच्छे से अप्लाई मसाज करते हुए पूरे बालों को वॉश कीजिए और मसाज करने से आपके शरीर की सारी गंदगी निकल जाती है, उससे आपका हेयर फॉल रुकता है और dandruff भी कम होता है और आपके बालों की ग्रोथ भी अच्छी होती है। तो याद रखिएगा, बालों को अच्छे से मसाज करके ही वॉश करना है, उसके बाद से आपका हेयर कंप्लीट है।
कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और 100% इफेक्टिव है, ट्राई कीजिए। उसके बाद कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको फ़ायदा हुआ कि नहीं, और फ़ायदा हुआ तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कर दीजिएगा जिसको भी dandruff की प्रॉब्लम, लगभग बहुत ज़्यादा लोगों को dandruff की प्रॉब्लम होती है तो इससे उनका dandruff ख़त्म हो जाएगा। मेरे घर में तो सबका रिमूव हुआ है, इसीलिए मैं इतने दावे के साथ कह रही हूँ। तो आप भी ट्राई कर लेना, इससे आपकी हेयर फॉल भी रुक जाएगी जो हेयर फॉल होती होगी, और हेयर ग्रोथ भी होती है, जैसे जो झड़ चुके हैं बाल वो भी दोबारा उगने लग जाएंगे। तो गर्ल्स बॉयज़ जल्दी से ट्राई कर लो। चलिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। प्लीज़ सब्सक्राइब और बेल आइकन से प्रेस जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कर देना ताकि सबको इस वीडियो से फ़ायदा हो जाए। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Bye guys.